अनअकैडमी पे भी मैं पढ़ाता हूँ, तो सिंपली आप मुझे अनअकैडमी पे मेरे फ्री लेसन्स के लिए, यानी वहाँ पे भी मैं फ्री लेसन्स पढ़ाता हूँ और बहुत सारे एग्जाम्स को फोकस करके हम वहाँ पे पढ़ाते हैं, तो सिंपली आप मुझे फॉलो करने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे रखा है और आप अनअकैडमी पे जाके विमलेश यादव टाइप करके भी मुझे फॉलो कर सकते हैं और मेरे बहुत सारे जो अच्छे कोर्सेज हैं, इंपॉर्टेंट कोर्सेज हैं, उनका फ़ायदा उठा सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले मैं आपका अपने चैनल SIKSHA CITY पे बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगी। तो चलिए दोस्तों, हम लोग आज फिर से स्टार्ट करते हैं कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों की जो आपके हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, चाहे आप आरआरबी का एग्ज़ाम दे रहे हो, चाहे एनटीपीसी का, चाहे आप यूपेट यूपी TET का दे रहे हो, चाहे आप सी TET का दे रहे हो। ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो सभी एग्ज़ाम में लगातार पूछे जाते हैं और ख़ास करके रेलवे वालों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। आप लोग यहाँ पे क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं स्क्रीन पे, आप देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे क्वेश्चंस को आपको सबसे पहले बताना है कि क्या इसका सही आंसर होगा। इसके बाद हम लोग सही आंसर पर चर्चा करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पीडियाट्रिक्स किसके अध्ययन से संबंधित है, सबसे पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है कि द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस का रासायनिक नाम क्या है। तीसरा क्वेश्चन है कि निषेचित अंडाणु के इम्प्लीमेंटेशन के लिए गर्भाशय कौन सा हार्मोन तैयार करता है। तीन क्वेश्चन दोस्तों आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, आराम से सोच के बताइए क्या हो सकता है इसका सही आंसर। आपके पास तीन सेकंड का समय भी है दोस्तों। पीडियाट्रिक्स किसके अध्ययन से संबंधित है, एक दूसरा ये है द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस का रासायनिक नाम क्या है। तीसरा क्वेश्चन है कि जो एक फर्टिलाइज्ड आपका जो अंडाणु होता है उसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए गर्भाशय कौन सा हार्मोन प्रिपेयर करता है, यानी कि एक मदर के वॉर्म में जो बच्चा रहता है उसका जब इम्प्लीमेंटेशन होता है तो वो कौन से हार्मोन उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। चलिए एक क्वेश्चन आपको यहाँ पे और दिख रहा है दोस्तों, हिंद स्वराज के लेखक कौन है, ठीक है। चलिए अब आप इन चारों के क्वेश्चन के आंसर दोस्तों आपने सोच लिए होंगे, किसी का आ रहा होगा किसी का नहीं आ रहा होगा। चलिए देख लेते हैं दोस्तों क्या हो जाएगा सही आंसर। पीडियाट्रिक्स शिशु रोग से संबंधित है, ठीक है। शिशु रोग के बारे में अध्ययन करते हैं हम लोग पीडियाट्रिक्स में। द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस का रासायनिक नाम है दोस्तों ब्यूटेन। ये सारी चीज़ें दोस्तों मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में पढ़ा रखी हैं, अगर आप क्लास को ध्यान से सुनते होंगे, वीडियो को ध्यान से सुनते होंगे तो ही आपको ये समझ में आएगा। निषेचित अंडाणु की इम्प्लीमेंटेशन के लिए गर्भाशय प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन प्रिपेयर करता है, ठीक है। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन जो है वही रिस्पॉन्सिबल होता है ज़्यादातर जो भी मदर के वॉर्म में बेबी आता है और उसका इम्प्लीमेंटेशन होता है उसके लिए। हिंद स्वराज के लेखक महात्मा गांधी हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं दोस्तों, बायोगैस किसका मिश्रण है, एक क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन है physics से रिलेटेड है जो कि यदि एक सरल लोलक की लंबाई दोगुनी कर दी जाए तो उसका आवर्तकाल क्या होगा। एक physics का क्वेश्चन है और एक biology का क्वेश्चन है। अब आपको बताना है कि क्या हो जाएगा इसका सही आंसर। बायोगैस किसका मिश्रण है और अगर हम लोग एक सरल लोलक की लंबाई को दुगनी कर दें तो उसका आवर्तकाल क्या होगा। चलिए देख लेते हैं दोस्तों।
सही आंसर, बायोगैस आपकी मीथेन, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड तथा हाइड्रोजन सल्फाइड का मिश्रण होता है, ठीक है। और एक सरल लोलक की लंबाई अगर दुगनी कर दी जाए तो उसका आवर्तकाल बढ़ जाता है। क्या हो जाता है? बढ़ जाता है, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है दोस्तों। देखिए ये सारी चीज़ें आपने physics biology में ऑलरेडी पढ़ रखी होंगी, यहाँ पे हम लोग सिर्फ और सिर्फ रिवीजन कर रहे हैं, ठीक है। पढ़ाई तैयारी करना एक अलग बात होती है, लेकिन रिवीजन होना भी बीच बीच में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैग्नेटाइट का रासायनिक सूत्र क्या है? पूछा गया है मैग्नेटाइट का रासायनिक सूत्र क्या है। दूसरा प्रश्न है हार्मोन एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैसे जाता है, ठीक है। क्या पूछा गया है कि हार्मोन जो होता है वो एक स्थान पर दूसरे स्थान पर किस चीज़ के थ्रू जाएगा, ठीक है। अब इसमें अगर आपने हार्मोन के बारे में थोड़ा ही पढ़ा होगा तो इसका आंसर आप ज़रूर बता देंगे, क्योंकि बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। किसी पौधे के कार्बनिक पदार्थ की अधिकतम द्रव्यमान मात्रा किससे आती है? चलिए अब आपको सोचना है दोस्तों, स्टार्टिंग के दो क्वेश्चन के आंसर तो आप ज़रूर बता सकते हैं, तीसरे वाले में मे भी आप थोड़ा बहुत कंफ्यूज हो जाएं। चलिए देख लेते हैं दोस्तों, एक और क्वेश्चन यहाँ पे है, मैग्रेलिन जल मरुद कहाँ स्थित है, ठीक है। चलिए मैग्नेटाइट का रासायनिक सूत्र है दोस्तों आपका F E three O four. Hormone एक स्थान से दूसरे स्थान पर लाल रक्त कोशिकाओं की वजह से जाता है, जो आरबीसी होती हैं, रेड ब्लड सेल्स जो कि ब्लड में पाई जाती हैं, उसकी वजह से हार्मोन एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाता है। और किसी भी पौधे के कार्बनिक पदार्थ की अधिकतम द्रव्यमान मात्रा मृदा के खनिज से आती है, ठीक है। कहाँ से आती है? जो आपका मृदा का खनिज होता है उससे आती है। इसके बाद दोस्तों मैग्रेलिन जल मरुद जो है ये आपका दक्षिण अमेरिका के दक्षिणी छोर पर स्थित है, ठीक है। चलिए अब आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ताज़ा फूल एवं फल को शीतलन की स्थिति में रखने पर उसकी गंध या उनकी खुशबू किसके कारण नहीं जाती है? यहाँ पूछा गया है कि जो ताज़े फल और फूल होते हैं उनको हम लोग अगर कोल्ड स्थिति में रखें तो उसमें क्या होगा, उसकी गंध या उसकी खुशबू किसके कारण नहीं जाती है। दूसरा प्रश्न है कि वाई एम सी ए का शब्द विस्तार रूप क्या है? वाई एम सी ए का फुल फॉर्म यहाँ पर पूछा गया है। राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के लिए मुद्रित सत्यमेव जयते कहाँ से उद्धृत है? सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है, एक ये पूछा गया है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं दोस्तों, ताज़ा फल एवं फूल को शीतलन की स्थिति में रखने के लिए उसमें ऑक्सीजन ना होने के कारण उसमें खुशबू नहीं आती है, ठीक है। और वाई एम सी ए का फुल फॉर्म है यंग मैन क्रिश्चियन एसोसिएशन, ठीक है। अब दोस्तों इसका एक आपको यहाँ पे आंसर देना है कि यंग मैन क्रिश्चियन एसोसिएशन का काम क्या है, ठीक है। ये इसके बारे में डिटेल आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के नीचे मुद्रित सत्यमेव जयते मुंडक उपनिषद से लिया गया। ये क्वेश्चन दोस्तों रेलवे में बहुत बार पूछ दिया गया है। इस बार का जो आपका एग्जाम हुआ था एस आई कांस्टेबल का, उसमें बहुत बार ये आया हुआ था क्वेश्चन, ठीक है। चलिए आगे आते हैं।
किसी ग्रह का, किस ग्रह का नाम प्यार की देवी यानी रोमन देवी के नाम पर रखा गया है? दूसरा प्रश्न है कि ध्रुवीय क्षेत्रों में हिमरेखा कहाँ स्थित होती है? ठीक है, जो ध्रुवीय क्षेत्र होते हैं उनमें हिमरेखा कहाँ पर स्थित होती है? तीसरा प्रश्न, यदि तीन या चार समताप रेखाएं एक ही बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती हैं तो उसको क्या कहा जाता है? अब तीनों क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है दोस्तों। कौन से ग्रह का नाम प्यार की देवी या रोमन देवी के नाम पर रखा गया है? दूसरा क्या प्रश्न है कि ध्रुवीय क्षेत्रों में हिमरेखा कहाँ पर स्थित होती है? तीसरा प्रश्न है कि तीन चार समताप रेखाएं एक ही बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती हैं तो उसको क्या कहा जाता है? चलिए आगे आते हैं दोस्तों, आंसर देख लेते हैं। वीनस को हम लोग प्यार की देवी या रोमन देवी के नाम से जानते हैं, वीनस ग्रह को। ध्रुवीय क्षेत्रों में हिमरेखा आपका समुद्र तल पर स्थित होती है और अगर तीन चार चार समताप रेखाएं एक ही बिंदु पर मिलते हुए प्रतीत होती हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं अवतल प्रदेश। यहाँ पे मैं आपको कुछ भी एक्स्ट्रा डिटेल नहीं दूंगी दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे आपको बेहतर सिर्फ आंसर जानने की ज़रूरत है और आप यहाँ पे रिवीजन कर रहे हैं। मैंने चार एम सी क्यूज़ लेने रखे क्योंकि आप वहाँ पे तुक्का लगा के ये भी समझ सकते हैं कि आपको चीज़ें याद हैं, बट यहाँ पे अगर आंसर याद आ जाए तो बड़ी बात है। मध्यजीवी महाकल्प को प्राचीन काल में कितने मिलियन वर्ष पूर्व होना माना गया है? दूसरा क्वेश्चन है, चीन की सबसे प्राचीन सभ्यता कौन सी है? तीसरा प्रश्न है कि मिस्र में अबू सिम्बेल का मंदिर किसे समर्पित था? चौथा प्रश्न है कि बंगाल का विभाजन किसके द्वारा किया गया था? चार क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं दोस्तों, अब आपको बताना है कि क्या इसका सही ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। मध्यजीवी महाकल्प को प्राचीन काल में कितने मिलियन वर्ष पूर्व होना माना गया है? चीन की सबसे प्राचीनतम सभ्यता कौन सी है? तीसरा प्रश्न पूछा गया है, मिस्र में अबू सिम्बेल का मंदिर किसे समर्पित किया गया था? चौथा क्वेश्चन है कि बंगाल का विभाजन किसके द्वारा किया गया था? चलिए देख लेते हैं दोस्तों। मध्यजीवी महाकल्प को प्राचीन काल में 210 से 70 ईस्वी के पूर्व में होना माना गया है। चीन का सबसे प्राचीन सभ्यता है शांग। मिस्र में अबू सिम्बेल का मंदिर भगवान सूर्य को समर्पित किया गया था, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद दोस्तों एक क्वेश्चन है आपका, बंगाल का विभाजन किसके द्वारा किया गया था? बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन के द्वारा किया गया था। बंगाल विभाजन पे रेलवे पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आपके पूछे गए थे, आपने देखा होगा। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की? एक प्रश्न पूछा गया कि सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की है? पीठमय मृदा कहाँ से मिलती है? ठीक है, पिटमय मृदा जो होती है उसको कहाँ से लिया जाता है? भानु अथैया किस रूप से प्रसिद्ध है? तीसरा प्रश्न है कि एवियन इन्फ्लुएंजा से क्या सूचित होता है? चारों क्वेश्चंस के में से अगर किसी एक का भी आपको आंसर आ रहा है तो या तो कमेंट सेक्शन में आप आंसर दें या तो फिर उसको खुद को आप एसेस कर सकते हैं कि आपको सही आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। चलिए अब आपको बताना है दोस्तों, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की, पिटमय मृदा कहाँ मिलती है, भानु अथैया किस रूप से प्रसिद्ध है और एवियन इन्फ्लुएंजा क्या सूचित से क्या सूचित होता है। चलिए, सत्यशोधक समाज की स्थापना दोस्तों ज्योति राव गोविंदा राव फुले ने की है। क्या आपका आंसर सही था? पिटमय मृदा कहाँ मिलती है? तो ये केरल में मिलती है। भानु अथैया आपका कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर है, ठीक है, और एवियन इन्फ्लुएंजा आपका H one S five N one से वायरस की वजह से फैलता है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं। केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप की भाषा क्या है? पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न है कि गवर्नर द्वारा जारी अध्यादेश किसके द्वारा मंजूर किया जाता है? तीसरा प्रश्न है कि जल का अधिकतम घनत्व किस ताप पर होता है? तीनों प्रश्नों के उत्तर सोचिए दोस्तों, क्या होगा आपका सही आंसर इसमें? केंद्र शासित प्रदेश जो होते हैं उसमें लक्षद्वीप की केंद्र शासित केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप की जो भाषा है वो क्या है? गवर्नर द्वारा जारी अध्यादेश कौन मंजूर करता है? और जल का अधिकतम घनत्व किस ताप पर होता है? ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों। एक और क्वेश्चन यहाँ पे है कि बाबर के प्रसिद्ध तोपची कौन थे? चार क्वेश्चन दोस्तों अलग अलग एरिया के हैं। अगर आपको इसका आंसर आता है तो आप, आपकी तैयारी सही चल रही है, नॉर्मल चल रही है, अच्छी चल रही है। चलिए देख लेते हैं दोस्तों। केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप की भाषा मलयालम है। गवर्नर द्वारा जारी अध्यादेश विधानमंडल द्वारा उसकी मंजूरी दी जाती है। जल का अधिकतम घनत्व चार डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है। बाबर के प्रसिद्ध तोपची उस्ताद अली और मुस्तफ़ा, ठीक है, कौन है? उस्ताद अली और मुस्तफ़ा है। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं। भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु स्तर उद्योग कौन सा है? इसके बाद का क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कहाँ से होकर गुजरती है? दोस्तों ये सारे क्वेश्चन, जितने क्वेश्चन आप पढ़ रहे हैं, अभी तक पढ़े हैं, ये सारे क्वेश्चन बहुत बार पूछे जा चुके हैं, रिपीटेड क्वेश्चन हैं दोस्तों। भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु स्तर उद्योग कौन सा है? अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कहाँ से होकर के गुजरती है और देव सोमनाथ का मंदिर कहाँ स्थित है? हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? चलिए चारों क्वेश्चन के आंसर बताइए दोस्तों, फटाफट बताना शुरू करिए। कमेंट सेक्शन में भी आप आंसर दे सकते हैं, आप आंसर देते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। हम लोग का इंटरेक्शन बना रहेगा दोस्तों। भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु स्तर उद्योग कौन सा है? राष्ट्रीय दिनांक रेखा कहाँ से होकर गुजरती है और देव सोमनाथ का मंदिर कहाँ पर स्थित है? हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? चलिए देखते हैं। भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु स्तर उद्योग दोस्तों हस्त हस्तकरघा उद्योग है। अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा आपकी 180 देशांतर से होकर गुजरती है। देव सोमनाथ का मंदिर डूंगरपुर में है। हाइड्रोजन बम जो है वो आपके नाभिकीय संलयन पे काम करता है। दोस्तों ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा भी गया था रेलवे के। उसके अलावा मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि नाभिकीय संलयन और नाभिकीय इस पे आपके बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। नाभिकीय संलयन और आपकी रिएक्टर वगैरह पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। न्यूक्लियर फ्यूज़न और न्यूक्लियर फ्यूज़न जो होता है, नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन, इस पे प्रोसेस पे ज़्यादातर पूछा था किस चीज़ में नाभिकीय विखंडन होता है, किस चीज़ पे नाभिकीय संलयन होता है। चलिए नया प्रश्न है आपके लिए, भारत में सोने की खान कहाँ स्थित है? दूसरा प्रश्न है कि बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसके शासनकाल में लागू किया गया? ठीक है, पूछा गया कि बंगाल में स्थायी बंदोबस्त जो है वो किसके शासनकाल में लागू किया गया था? बरदोली सत्याग्रह 1928 के नेता कौन थे? राजस्थान का हृदय किसे कहा जाता है? चार प्रश्न आपके स्क्रीन पे हैं, आप जल्दी जल्दी आंसर बताना शुरू करिए। भारत में सोने की खान कहाँ स्थित है? बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसके शासनकाल में लागू किया गया था? और बरदोली सत्याग्रह 1928 के नेता कौन थे? राजस्थान का हृदय किसे कहा जाता है? चलिए देख लेते हैं दोस्तों। भारत में सोने की खान कोलर में स्थित है।
बंगाल में स्थायी बंदोबस्त जो है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासनकाल में लागू किया गया था। बरदोली सत्याग्रह जो है दोस्तों 1928 के टाइम पे जो नेता थे वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। राजस्थान का हृदय हम लोग कहते हैं अजमेर को। तो दोस्तों आज हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस किए अलग-अलग एरिया से। ऐसे ही बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको बताती चलती जाऊँगी दोस्तों। काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी मैंने अपने चैनल पे आपके लिए आपको डिटेल किए हुए हैं, आप देख सकते हैं। जितना ज़्यादा आप क्वेश्चन से इंटरेक्ट होंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा। और हर एक टॉपिक को दोस्तों मैंने आपको अलग से पढ़ा भी रखा है, तो आप इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैं आपको डेली प्रोवाइड करवाऊंगी। आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, साथ ही साथ बेल आइकॉन प्रेस करना है ताकि आप लोग ऐसे बेहतर क्वेश्चन से इंटरेक्ट रहें, आप अपना रिवीजन प्रॉपर करते रहें। M C Q based questions भी मैं आपको बताऊंगी दोस्तों, उसमें आप आराम से उसको आप देख सकते हैं, उसका आंसर जो है वो सोच सकते हैं कि क्या सही आंसर हो सकता है। बस आपको करना इतना है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, SIKSHA CITY को आप सब्सक्राइब करें दोस्तों, साथ ही साथ बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आप हर एक अच्छे और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ जो कि आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड हैं, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे डेली डिस्कस कर रहे हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको at the rate Shiksha city, SIKSHA CITY search करेंगे, आप आराम से वहाँ पहुँच जाएंगे और वहाँ पे हम लोग के द्वारा प्रोवाइड करवाए गए सारे पीडीएफ आपको मिलेंगे, ठीक है। अब जल्दी ही दोस्तों करंट अफेयर का क्लास फिर से स्टार्ट होने जा रहा है, आप फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आप ये बेनिफिट उठा सकते हैं। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कि आपके एग्जाम के लिए all the best and thanks for watching.